तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर 11 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है kabirkepad। देखिए, ये जो चैप्टर ये है एक कविता है। कविता तो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, लेकिन इसमें बहुत बड़ी-बड़ी बातें और बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। मतलब छोटे पैकेट में बड़ा धमाका है, you can say, ठीक है। तो इस चैप्टर के जो लेखक है, यानी कि इस कविता के जो लिखने वाले हैं, कवि हैं, वो है kabirdas, ठीक है। और kabirdas को ना भक्ति काल का सर्वश्रेष्ठ कवि माना जाता है, महान कवि, ठीक है। तो kabirdas ना इस kabirkepad नाम के चैप्टर में, यानी कि इसमें जो कविता है ना, वो दो पद में बांटा हुआ है, जैसे कि आप लोग को स्क्रीन पर शो हो रहा है। देखिए, दो पद में बांटा हुआ है ना। तो पहले पद में जो है ना, kabirdas उन लोगों के बारे में बात किए हैं जो लोग ठान लेते हैं कि मुझको ये करना है और अपने बात पर अटल ही रहते हैं, अपने बात से टलते ही नहीं हैं। मतलब ठान लिए कि मुझे यही करना है, यही करना है, तो वो अपने बात पर ही रहते हैं। कितना भी उसको समझाने की कोशिश करो, कितना भी उनको प्रूफ करने की कोशिश करो, साबित करने की कोशिश करो कि तुम भाई गलत रास्ते पर जा रहे हो, तुम गलत फैसला लिए हो, लेकिन वो अपने फैसला बदलने की कोशिश ही नहीं करते। बस वो ठान लेते हैं कि मुझे यही करना है तो बस हो गया। तो उनके बारे में जो है ना पहले पद में kabirdas बताए हैं, उनसे बात किए हैं। और दूसरे पद में ना kabirdas बताए हैं कि ईश्वर यानी कि अल्लाह, भगवान, खुदा को ना कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। ईश्वर यानी कि खुदा तो हम लोगों के दिल में, हम लोगों के अंदर होता है। अगर आप लोगों का दिल साफ है, मन सच्चा है, तो आ, खुदा जो है हर जगह खुदा है, कण कण में खुदा है, ठीक है। तो खुदा यानी कि भगवान को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, हमारे अंदर ही भगवान होता है, खुदा होते हैं, ठीक है। तो kabirdas दूसरे पद में ये बताए हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को दोनों पद का हर एक एक लाइन पढ़कर बताती हूँ और उसका मतलब समझाती हूँ। देखिए, kabirdas पहले पद में शुरुआत में लिखे हैं कि मेरा तेरा मनुआ कैसे इक होई रे, मैं कहता हो आखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी। देखिए, इस लाइन में kabirdas बोल रहे हैं कि मेरा और तुम्हारा मन कैसा एक होगा। मैं कहता हूँ कि मैं आँखों से देखा हूँ, मैं आँखों से देखा हुआ तुमको बोल रहा हूँ, तुम उस पर विश्वास ही नहीं कर रहे हो, और तुम कहते हो कि कागज़ की लेखी, तुम कागज़ पर लिखे हुए पर विश्वास कर रहे हो, और जब मैं आँख से देखकर तुमसे बोल रहा हूँ तो तुम मेरे आँख पर देखे हुए पर विश्वास नहीं कर रहे हो, तुम कागज़ पर लिखे हुए पर विश्वास कर रहे हो। तो तुम्हारा और मेरा मन कैसे एक होगा, ठीक है। मैं कहता सुरझावन हारी, तू राखे हो उलझाई रे। यहाँ पर बोला जा रहा है, kabirdas कह रहे हैं कि मैं हमेशा हर चीज़ों को सुलझाता हूँ और तुम क्या करते हो, हर चीज़ को उलझाते हो। मैं कहता तू जागत रहियो, तू रहता है सोई रे। यहाँ पर kabirdas बोल रहे हैं कि मैं कहता हूँ तू जागत रहियो, यानी कि तुम जगे रहो, लेकिन तुम क्या करते हो, तुम सोए रहते हो, तुम हमेशा सोए रहते हो। मैं कहता निर्मोही रहियो, तू जाता है मोही रे। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं कहता हूँ तुम निर्मोही रहियो, यानी कि तुम अपने अंदर मोह मत रखो, क्योंकि इसी मोह का फ़ायदा गैर लोग उठाते हैं।
ठीक है, तुम अपने अंदर मोह रखते हो, ठीक है, जिसकी वजह से गैर लोग जो है ना इसी मौके का फ़ायदा उठाते हैं और तुमसे कुछ भी करवा लेते हैं। जुगन जुगन समुझावत हारा कहीं ना मानत कोई रे। यहाँ पर बोला जा रहा है, kabirdas बोल रहे हैं कि मैं जुग जुग से समझाता आ रहा हूँ और समझाते समझाते मैं हार गया हूँ, थक गया हूँ, लेकिन मेरी बात जो है कोई नहीं मान रहा है। सतगुरु धारा निर्मल बाहे वामे काया धोई रे, कहत कबीर सुनो भाई साधो तभी वैसा होई रे। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कहत कबीर यानी कि kabirdas कह रहे हैं कि सुनो भाई साधु, तुम जैसा चाहते हो वैसा तभी होगा जब तुम सतगुरु धारा यानी कि सच्चाई की जल की जो धारा बह रही है उसमें जाकर अपना पाप धो डालो, अपने अपने गुनाहों को धो डालो, ठीक है, अपने मन को तुम सच्चा करो, जितने भी गुनाह तुमने किए हैं उसकी माफ़ी मांगो और जल सच्चाई की जो जल की धारा बह रही है उसमें जाकर अपने पाप को धो डालो, तभी तुम जैसा चाहोगे वैसा ही होगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का पहला पद। अब चलिए मैं आप लोगों को दूसरे पद का प्रत्येक लाइन पढ़कर और उसका मतलब समझाती हूँ, ठीक है, जिसमें kabirdas ईश्वर यानी कि खुदा के बारे में बताए हैं कि खुदा को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, खुदा हमारे पास ही मौजूद होता है, ठीक है। तो देखिए kabirdas शुरुआत में लिखे हैं कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में। यहाँ पर बोला जा रहा है, ऐसे लिखे हैं ना कमी kabirdas की लग रहा है कि खुदा खुद बोल रहा है, ठीक है। तो इसमें बोला जा रहा है कि मोको कहाँ ढूंढते हो यानी कि मुझको कहाँ ढूंढ रहे हो बंदे, बंदे तुम मुझको कहाँ ढूंढ रहे हो, मैं तो तुम्हारे पास में हूँ। ना मैं देवल ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में, ना तो कोनो क्रियाक्रम में, ना ही जोग बैराग में। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ना मैं मस्जिद में हूँ, ना ही मंदिर में हूँ, ना मैं काबे में हूँ, ना भी ना ही मैं कैलाश में हूँ और ना ही कोनो क्रियाक्रम में, मैं तो तुम्हारे पास हूँ। बस तुम्हारा मन सच्चा होना चाहिए, ठीक है, तुम्हारा दिल जो है साफ होना चाहिए, ठीक है। हर कण कण में खुदा है, कण कण में भगवान है, बस तुम्हारा मन सच्चा होना चाहिए, चारों तरफ भगवान ही दिखाई देगा तुमको, कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खोजी होए तो तुरत ही मिली हो, पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भाई साधु सब सांसों की सांस में। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कहे कबीर यानी कि कबीर कह रहे हैं कि सुनो भाई साधु, ठीक है, मतलब इंसान के हर एक एक सांस में भगवान है, इंसान की प्रत्येक सांस में, हर एक एक सांस में जो है ना खुदा है, भगवान है। खोजी होए, अगर तुम दिल से ढूंढोगे ना तो खुदा तुम्हें पल भर में मिल जाएगा, भगवान तुम्हें पल भर में यूं चुटकियों में मिल जाएगा। बस तुम्हारा मन सच्चा होना चाहिए और दिल साफ होना चाहिए, कभी झूठ नहीं बोले हो, कभी गुनाह नहीं किए हो, हमेशा सच सच के रास्ते पर चले हो, तो तुम्हें अगर तुम दिल से तलाश कर रहे हो खुदा की, भगवान की, तो तुम्हें पल भर में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का kabirdas का दूसरा पद कंप्लीट। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 11 जो है kabirkepad, kabirkepad में कितने पद है तो दो पद है, याद रखिएगा। और दोनों पद का हर एक एक लाइन पढ़कर मैं आप लोगों को समझा दी, अच्छे तरीके से समझ में आ गया। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।
बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Subscribe कर लेने के बाद आप लोगों को बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, उसको तो दबाना मत भूलिएगा। जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर आप लोग को क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक है, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।